Hello, this is Diksha Namdev, welcome to initiation classes. आज मैं आपके सामने भारतीय तटरक्षक भर्ती 2021 का लेटेस्ट नोटिफिकेशन लेकर आई हूँ। यहाँ पर Coast Guard Recruitment 2021 के अंतर्गत टोटल 350 Post है जिनमें भर्तियाँ होनी है। पोस्ट नेम आप यहाँ पर देख सकते हैं, Navik general duty GD, Navik domestic branch DB and Yantrik. यहाँ पर Navik General ड्यूटी जीडी की 260 Post, जबकि Navik Domestic Branch डीबी की 50 और यांत्रिक की यहाँ पे 40 Post हैं। एलिजिबिलिटी की यदि हम बात करें तो जनरल ड्यूटी यानी जीडी के लिए आपको ट्वेल्थ क्लास पास आउट होना चाहिए फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ। Navik Domestic Branch डीबी की यदि हम बात करें तो क्लास टेंथ इंडिया के किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से क्वालिफाई किया होना चाहिए। यांत्रिक की हम बात करें तो क्लास टेंथ पास आउट होना चाहिए और इंजीनियरिंग का डिप्लोमा भी होना चाहिए इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर टेलीकम्युनिकेशन ब्रांच से। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसीज भी लिखी हुई हैं, किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज है आप यहाँ पर देख सकते हैं। किस तरह से ये जो 350 Post है उनका डिस्ट्रीब्यूशन है आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं। यदि हम बात करें Application Fee की तो General, OBC और इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए 250 यानी कि 250 रुपये एप्लीकेशन चार्ज है, जबकि SC ST के लिए यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन चार्जेस नहीं है। Important Dates आप लोग ध्यान रखें, एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे 2 जुलाई 2021 से, जबकि रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट होगी वो 16 जुलाई 2021 होगी। Admit Card और Exam Date जल्द ही नोटिफाई की जाएगी। ओके, ये जो नोटिफिकेशन यहाँ पर शो हो रहा है आप इसको डाउनलोड करके अच्छी तरीके से रीड कर ले, उसके बाद ही अप्लाई करें। पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। सिलेक्शन प्रोसीजर की हम बात करें तो चार स्टेजेस में यहाँ पर सिलेक्शन होगा। स्टेज फर्स्ट में रिटन एग्जामिनेशन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है जो भी आपने पोस्ट अप्लाई की है उसके हिसाब से रिटन टेस्ट के कितने सेक्शंस होंगे वो यहाँ पर लिखे हुए हैं और पासिंग मार्क्स आपको कितने लाना है वो भी यहाँ पर दिया हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो जो सेक्शंस आने हैं उनके बारे में फिर डिटेल में दिया है। जैसे Navik DB यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच में सेक्शन फर्स्ट अकेला आना है और सेक्शन फर्स्ट में क्या लिखा हुआ है, मैक्सिमम मार्क्स है सिक्सटी, टाइम लिमिट है forty five minute, total number of questions आएंगे सिक्सटी, जिसमें क्या क्या आएगा, मैथ, साइंस, इंग्लिश, रीजनिंग और जीके। कितने कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आएंगे वो भी यहाँ पर लिखा हुआ है। ओके, पासिंग मार्क्स लिखे हुए हैं general, UR, economical weaker section, OBC category वालों को कम से कम तीस नंबर, जबकि SC ST वालों के लिए यहाँ पे सत्ताईस नंबर लाना कंपलसरी है। ओके, सिलेबस का जो स्टैंडर्ड है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, क्लास टेंथ के स्टैंडर्ड का आपसे पूछा जाएगा। ऐसे ही आप आगे देखेंगे Navik GD की जो बात की जा रही है जनरल ड्यूटी की, इसमें सेक्शन वन और टू दोनों आना है। तो सेक्शन वन जो भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया, जबकि सेक्शन टू में आप देखेंगे मैक्सिमम मार्क्स है फिफ्टी, टाइम लिमिट है thirty minute, total number of question होंगे फिफ्टी। मैथ्स और फिजिक्स के क्वेश्चन भी यहाँ पर इंक्लूड हो गए हैं, यानी कि सेक्शन फर्स्ट के maths, science, English, reasoning, GK तो आएगा ही, साथ में मैथ्स और फिजिक्स के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, तो इस तरह से आप लोग इसे समझ सकते हैं। आप लोग देखते जाएं, जैसे यांत्रिक इलेक्ट्रिकल ब्रांच से यदि आप हैं तो सेक्शन फर्स्ट और थर्ड, तो फर्स्ट वाले तो सारे हैं ही, Maths, science, English, reasoning, GK और सेक्शन थर्ड का इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, क्योंकि आपकी जो ब्रांच है उससे यहाँ पर पूछे जा रहे हैं क्वेश्चंस। ओके, ऐसे ही यांत्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स में स्टार्टिंग वाला सेक्शन फर्स्ट और फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के क्वेश्चन। ओके, जो कि कितने होंगे 50। और लास्ट में ऐसे देखेंगे मैकेनिकल के लिए जो है तो सेक्शन फर्स्ट आएगा और फिर सेक्शन फाइव, तो सेक्शन फाइव में क्या है मैकेनिकल इंजीनियरिंग। ओके, तो आप इसको अच्छी तरीके से रीड कर लें। स्टेज टू की यदि हम बात करें तो फिजिकल फिटनेस टेस्ट यहाँ पर होना है। ओके, इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर इनिशियली जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है वो आपको देना होगा। और इसके बाद ही यदि आप फर्स्ट और सेकंड स्टेज को क्वालिफाई करते हैं तो थर्ड स्टेज के लिए आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्ड स्टेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फाइनल मेडिकल टेस्ट होगा आईएनएस चिल्का पे और फिर सबमिशन होगा, यानी आपको सबमिट करने होंगे आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, पुलिस वेरिफिकेशन और जो भी अदर एसोसिएट फॉर्म्स हैं वो सारी चीज़ें भी आपको जमा करनी होगी। स्टेज थर्ड क्लियर होने के बाद स्टेज फोर के लिए आप लोगों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ध्यान रखें यहाँ पे प्रोविजनली शॉर्टलिस्ट किया जाएगा आईएनएस चिल्का पे। ओके, कैंडिडेट होंगे अपने सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करके सबमिट करेंगे और फिर वो डॉक्यूमेंट सारे चेक होंगे। ओके, तो इस तरह से चारों स्टेजेस हैं। कैसे अप्लाई करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाई कैसे करना है उसकी प्रोसेस यहाँ पर पूरी लिखी हुई है। आप लोग किसी भी ऑनलाइन शॉप पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं या फिर यहाँ पे जो ऑफिशियल वेबसाइट शो हो रही है आप इससे भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप लोग पीडीएफ को कम्प्लीटली रीड कर लें, उसके बाद ही अप्लाई करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन सिटीज़ लिखी हुई है, रिजल्ट डिक्लेरेशन की भी यहाँ पर टाइमिंग दी हुई है, कितने कितने दिनों में किस स्टेज का रिजल्ट आ जाएगा और साथ साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे अलग अलग स्टेजेस पे उनकी लिस्ट भी यहाँ पर दी हुई है। ओके, मेडिकल स्टैंडर्ड भी यहाँ पर लिखा हुआ, आप इसको अच्छे तरीके से रीड कर लें। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सैलरी एंड अदर बेनिफिट्स की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बेसिक पे होगा इक्कीस हज़ार सात सौ, लेवल थ्री का यहाँ पे पे है, ये भी आप ध्यान रखें। इसके अलावा डियरनेस अलाउंस और अदर अलाउंस भी मिलेंगे, जो भी आपकी ड्यूटी का नेचर होगा उसके हिसाब से, प्लेस ऑफ पोस्टिंग के हिसाब से। ओके, Navik DB यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच की हम बात करें तो Navik GD की तरह ही यहाँ पर पे स्केल है इक्कीस हज़ार सात सौ, ये भी लेवल थ्री का ही पे है। साथ साथ जो अदर अलाउंसेस है वो भी सेम ही है जीडी की तरह ही। ओके, आप इसे देख सकते हैं। यांत्रिक की यदि हम बात करें तो बेसिक पे यहाँ पर उनतीस हज़ार दो सौ रुपये है, लेवल फाइव का यहाँ पर पे है। साथ साथ यांत्रिक पे यहाँ पर बासठ सौ रुपये है और other dearness allowance and other allowances भी हैं जैसे जीडी और डीबी में है उसी तरह से। ओके, तो यदि आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। यदि कोई डाउट रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करें और यदि इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। Thank you.